कर्महीन एक ऐसी रचना जो समाज के वास्तविक परिदृश्य को प्रस्तुत करती हुई, जिसे मैंने इंदौर में लिखा था। एक बार की बात है, मैं एक मोची के पास जूते पॉलिश करवाने के लिए पहुंचा। वह व्यक्ति जूता पॉलिश करना शुरू करता है और बोलता है, साहब, लोग कुर्सी पे बैठकर मजे करते हैं, हम यहां लोगों के जूते साफ करते हैं। यह सुनते ही मेरे कान खड़े हो गए। मैंने उस व्यक्ति से कहा, इसका अर्थ है तुम अपने कार्य से खुश नहीं हो। मैंने उनसे यही कहा, तुम अपने कार्य को कार्य नहीं पूजा मानकर करो, तुम्हें संतुष्टि मिलेगी। पढ़ने का मौका तुम्हें भी मिला होगा, पर तुमने उस पर ध्यान नहीं दिया होगा। इतना कहकर मैं अपने रचना में ध्यानमग्न हो गया। वह अपना कार्य करने लगा। तब मैंने इस रचना को लिखा जिसका शीर्षक है कर्महीन। हम समाज को विकसित करने की बात करते हैं, परंतु समाज के अधिकतर लोग कर्महीनता को एक आभूषण के रूप में मानकर अपनी दिनचर्या को बढ़ाते हैं। ऐसी मौजूदा स्थिति को देखते हुए रचना आप तक पहुंचाने का प्रयास करता हूं। प्रस्तुत है। कर्महीन बनकर तुम सब पा लेना चाहते हो, कर्महीन बनकर तुम सब पा लेना चाहते हो, बिन तपन पिटन के एक आभूषण बनना चाहते हो। और ये इच्छाएं तो तुम्हारी भी बहुत ही ज्यादा प्रबल हैं, ये इच्छाएं तो तुम्हारी भी बहुत ही ज्यादा प्रबल हैं। ताज बनकर सम्राट के सर चढ़ना चाहते हो, यह सब कैसे संभव है बिन प्रयास के ही बोलो। कर्मवानों के आगे ही आगे न चलना चाहते हो, और सुप्तावस्था में ही ऐसे रहकर रहकर तुम दिन रात ऐसे ही अब असंभव को संभव करना चाहते हो। कर्महीन बनकर तुम सब पा लेना चाहते हो, बिन तपन पिटन के एक आभूषण बनना चाहते हो। यदि नहीं मिले विश्वास तुम्हें इन सभी वक्तव्यों से, पिछले पन्ने पलटो ऐसे ही तुम क्या देखते हो। पाया जिन जिन लोगों ने कुछ ही कुछ भी तब हाथों में, पाया जिन जिन लोगों ने कुछ ही कुछ भी तब हाथों में, जागे दिन रात जिनको तुम सोकर पाना चाहते हो, कर्महीन बनकर तुम सब पा लेना चाहते हो। और द्वेष रखते हो उनसे ही जो कर्मठ कर्मवान हैं, द्वेष रखते हो उनसे ही जो कर्मठ कर्मवान हैं, धक्का देकर कुर्सी से उन्हें गिराना चाहते हो। देखो उनके हाथ पैरों की घिसती रेखाओं को, देखो उनके हाथ पैरों की घिसती रेखाओं को, अपने हाथ में देख खुश हो जिन्हें तुम सजाना चाहते हो। कर्महीन बनकर तुम सब पा लेना चाहते हो। तय है ये अकर्मण्यता की दिनचर्या बदलनी होगी, तभी मिलेगा वो सब जो तुम पा लेना चाहते हो। यदि नहीं स्वीकार है तुम्हें मेरा यह सुप्रस्ताव भी, रहो तुम ऐसे भूल कर जो पाना चाहते हो।